नमस्कार दोस्तों दोस्तों लास्ट वीडियो में हमने dryland agriculture के बारे में पढ़ा था। आज हम dryland agriculture के बारे में ही अगले पार्ट पे वीडियो बनाने जा रहे हैं। तो आज हम सबसे पहले dryland agriculture की हिस्ट्री के बारे में जानेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें कई ऐसे ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जो कब बनाए गए इसके अंतर्गत आते हैं, तो उस पर हम चर्चा करेंगे। और ये थोड़ी ब्रीफ हिस्ट्री होगी, कोई डिटेल में नहीं होगी। तो पहले जो है हमारा वो है अठारह सौ अस्सी, अठारह सौ अस्सी में अठारह सौ अस्सी में क्या हुआ था कि भारत सरकार ने हमारा क्या बनाया था, फेमाइन कमीशन। फेमाइन कमीशन मतलब क्या होता है, आपदा के प्रबंधन के लिए। क्या होता है, भूकंप, बाढ़ या dryland agriculture की वजह से जहाँ पर सूखा आता था, इन सब प्रबंधन से, इनसे निपटने के लिए, इन सब समस्याओं से निपटने के लिए भारत सरकार ने हमारा अठारह सौ अस्सी में फेमाइन कमीशन बनाया था। इसके बाद जो अगला है हमारा उन्नीस सौ तेईस। उन्नीस सौ तेईस में हमारा क्या हुआ था कि सबसे पहला first dry land research station, सबसे पहला ड्राईलैंड रिसर्च स्टेशन बना था उन्नीस सौ तेईस में। कहाँ पर बना था ये हमारा, पुणे में। पुणे में एक स्थान है मंजरी, मंजरी नामक स्थान पे हमारा सबसे पहला ड्राईलैंड रिसर्च स्टेशन बना था। और ये बनाया गया था हमारा तम्हाने द्वारा। तम्हाने एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये बनाया था। तो उन्नीस सौ तेईस में ये हुआ। फिर इसके बाद से हमारा उन्नीस सौ तैंतीस से उन्नीस सौ तैंतालीस तक के पीरियड में, इस दस साल तक के पीरियड में चार रिसर्च स्टेशन और बनाए गए ड्राईलैंड रिसर्च स्टेशन। उसमें था एक मद्रास में, दूसरा हमारा हैदराबाद में, तीसरा बॉम्बे में और चौथा हमारा पुणे में। ये चार जगह हमारे बनाए गए थे उन्नीस सौ तैंतीस से उन्नीस सौ तैंतालीस के बीच में चार रिसर्च स्टेशन। कौन से, ड्राईलैंड फार्मिंग या ड्राईलैंड रिसर्च स्टेशन। तो इसके बाद हमारा आता है फिर जो इम्पोर्टेंट है वो है उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ चौवन। उन्नीस सौ चौवन में हमारा एक रिसर्च स्टेशन जो इस समय देहरादून में है, C S W C R T I, मतलब central soil and water research and training institute, training institute, sorry central soil and water conservation, सॉइल और वाटर से रिलेटेड जितनी भी हमारी कंजर्वेशन की प्रैक्टिसेज होती हैं, इसके लिए सबसे पहला हमारा Central Soil and Water Conservation Research and Training Institute हमारा कहाँ बनाया गया था? ये देहरादून। इस समय है कहाँ? देहरादून उत्तराखंड में। ये हमारा बना था नाइनटीन फिफ्टी फोर में। तो यहाँ पर जितने भी सॉइल और वाटर से रिलेटेड कंजर्वेशन की प्रैक्टिसेज होती हैं, यहाँ से बहुत सारी कंजर्वेशन की प्रैक्टिसेज निकली हैं हमारा कहाँ से? Dehradun Central Soil and Water Conservation Research and Training Institute. इसके बाद से हमारा नाइनटीन फिफ्टी नाइन में कजरी, आप सब लोगों ने सुना होगा कजरी। कजरी का फुल फॉर्म होता है हमारा Central Arid Zone Research Institute, Research Institute. तो जितनी भी रिसर्च हमारी एरिड जोन से, जो हमारी मरुस्थलीय क्षेत्र है, उनसे संबंधित रिसर्च के लिए हमारा कजरी कजरी जो इंस्टीट्यूट है वो हमारा कब बना था? नाइनटीन फिफ्टी नाइन में। इसके बाद से हमारा जो इम्पोर्टेंट है वो हमारा नाइनटीन सेवेंटी, उन्नीस सौ सत्तर। उन्नीस सौ सत्तर में क्या हुआ था कि A I C R P D A मतलब All India coordinate All India Coordinated Research Project on Dryland Agriculture, ये एक हमारा एक प्रोजेक्ट बनाया गया था उन्नीस सौ सत्तर में आई सी आर और भारत सरकार के द्वारा हमारा All India Coordinated Research Project on Dryland Agriculture. इसके अंतर्गत कई हमारे कई जगह पे हमारे लगभग तेईस जगह पे हमारे रिसर्च स्टेशन खोले गए थे ड्राईलैंड से रिलेटेड जो हमारी रिसर्च है उनको करने के लिए। इसके बाद से हमारा है नाइनटीन सेवेंटी टू, उन्नीस सौ बहत्तर। उन्नीस सौ बहत्तर में बहुत ही इंपॉर्टेंट जो एक हमारा इक्रीसेट, इक्रीसेट सबने सुना होगा, हमारा कहाँ है ये? हैदराबाद। ये एक इसका फुल फॉर्म होता है हमारा international international crop research institute for semi arid tropics. ICRISAT ये हमारा एक इंटरनेशनल रिसर्च स्टेशन है जो हमारा उन्नीस सौ बहत्तर में बनाया गया था। कहाँ पे है ये हमारा? हैदराबाद में। हैदराबाद में इक्रीसेट उन्नीस सौ बहत्तर में बनाया गया था। इस पे अलग अलग रिसर्च होती है, हमारी इंटरनेशनल लेवल की रिसर्च होती है। इसके बाद से हमारा उन्नीस सौ चौरासी में जब ड्राईलैंड agriculture में ड्राईलैंड की बहुत ही ज़्यादा समस्या बढ़ गई हमारी, तो उन्नीस सौ चौरासी में फिर हमारा वर्ल्ड बैंक ने, जो विश्व बैंक है, उसने इंडिया में आकर क्या किया, वाटर सेट डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया। वाटर सेट डेवलपमेंट प्रोग्राम ये हमारा उन्नीस सौ चौरासी में चलाया। कब? उन्नीस सौ चौरासी में वर्ल्ड बैंक ने। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ये किसने चलाया, उन्नीस सौ चौरासी में वर्ल्ड बैंक ने वाटर सेट डेवलपमेंट प्रोग्राम। इसके अंतर्गत क्या होता है, जो हमारा वर्षा का पानी होता है या फिर जो भी पानी होता है उसको वाटर सेट में इकट्ठा करना, फिर उसका जल संचय करके उसका वाटर प्रबंधन करना, इसके अंतर्गत आता है हमारा। इसके बाद से जो हमारा लास्ट है वो है उन्नीस सौ पचासी। उन्नीस सौ पचासी में हमारा क्रीडा क्रीडा जो हमारा उन्नीस सौ पचासी में बना था, इसका क्या है, crop research institute for dryland agriculture, crop research institute sorry central research institute for central research institute for dryland agriculture. बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये ड्राईलैंड agriculture. ये जितने भी हमने आपको हिस्ट्री बताई बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें सबसे ज़्यादा हमारा क्रीडा हो गया, इक्रीसेट हो गया, इसके बाद वर्ल्ड बैंक हो गया, ये जो हमारे चार पांच हैं, कजरी हो गया, और जो देहरादून में C S W C R T I है, ये चार पांच जो हमारे इंस्टीट्यूट है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कब बने, कब बनाए गए, ये बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है। और यही हमारे जितना भी ड्राईलैंड agriculture की मेन हिस्ट्री है। तो क्रीडा हमारा उन्नीस सौ पचासी में बनाया गया। चलिए ये हो गया हमारा एक छोटी सी हिस्ट्री के बारे में ड्राईलैंड agriculture की। इसके बाद हम आपको एरिड और सेमी एरिड के बारे में बताएंगे थोड़ा। एरिड क्या होता है, सेमी एरिड क्या होता है। साइंटिफिक टर्म में आपने सुना होगा एरिड। तो एरिड क्या होता है हमारा, एरिड में जो हमारा इसका जो लेवल एक होता है मॉइस्चर इंडेक्स, मॉइस्चर इंडेक्स ये पूछा जाता है कि एरिड का मॉइस्चर इंडेक्स कितना है और सेमी एरिड का मॉइस्चर इंडेक्स कितना है। तो मॉइस्चर इंडेक्स जो होता है हमारा एरिड का होता है minus sixty six point seven से माइनस हंड्रेड तक। तो इसका मतलब क्या हुआ हमारा, ये ऐसे नहीं पूछा जाता कि कितना होता है, रेंज में ऐसे भी पूछ लिया जाता है, लेकिन कंफ्यूज करने के लिए पूछा जाता है कि ये less than sixty six point seven है या greater than minus sixty six point seven है। तो ये हमारा होगा कितना, less than minus sixty six point seven. ठीक, इसके बाद जो एरिड जोन में हमारा क्या होता है, ये मॉइस्चर इंडेक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एरिड जोन में जो होता है हमारे जो क्रॉप उगाने के डेज होते हैं, जो हमारे इफेक्टिव क्रॉप डेज जिन्हें कहते हैं, जितने दिन में एक क्रॉप लगभग तैयार हो जाती है, कम से कम दिनों में तैयार होने वाली इफेक्टिव क्रॉप डेज, तो ये जो एरिड एरिड जोन है, इसमें इफेक्टिव क्रॉप डेज की जो हमारी लेंथ होती है, पीरियड होता है, वो हमारा होता है less than seventy five days. Arid zone में सेवेंटी फाइव डेज या पचहत्तर दिन से ज़्यादा तैयार होने वाली कोई क्रॉप नहीं ली जा सकती। तो इसकी जो इफेक्टिव क्रॉप डेज होती है, इफेक्टिव क्रॉप लेंथ डेज, तो वो होती है हमारी less than seventy five days. और इसके लिए अगर हमें यहाँ क्रॉप उगाना है तो हमें इरिगेशन की आवश्यकता है। बिना इरिगेशन के, बिना इरिगेशन फैसिलिटी, बिना सिंचाई की व्यवस्था के यहाँ पर कोई क्रॉप हम नहीं उगा सकते हैं, कोई भी क्रॉप नहीं ली जा सकती है। और ये हमारी बहुत इंपॉर्टेंट है। मॉइस्चर इंडेक्स हमारा कितना होता है, minus sixty six point seven to minus hundred. और इसमें क्या होता है, जो सबसे इंपॉर्टेंट है एरिड जोन में, इसमें पूछा जाता है कि हमारा जो इवेपो ट्रांसपायरेशन है वो हमारा रेनफॉल से कम होता है या ज़्यादा होता है। तो यहाँ जो होता है रेनफॉल हमारी कम होती है, rainfall is less than E T. हमने आपको बताया भी था पिछले में ई टी क्या होता है और रेनफॉल क्या होता है। तो रेनफॉल जो है यहाँ इवेपो ट्रांसपायरेशन से कम होती है, जितनी वर्षा होती है उससे ज़्यादा यहाँ इवेपो ट्रांसपायरेशन के द्वारा वाटर का लॉस होता है। तो ये हमारा एरिड जोन। इसके बाद हमारा आता है एक सेमी एरिड जोन। क्या है? Semi arid zone. Semi arid zone, जैसा इसका नाम ही है सेमी एरिड जोन, तो ये एक प्रकार से हमारा बीच का होता है एरिड जोन। और इसके बाद जो हमारा आगे के जोन होते हैं जहाँ वर्षा की कमी नहीं होती, उनके बीच का एक जोन होता है सेमी एरिड जोन। तो इसका भी मॉइस्चर इंडेक्स पूछा जाता है। तो इसका मॉइस्चर इंडेक्स जो होता है हमारा, मॉइस्चर इंडेक्स वो होता है minus thirty three point three to minus sixty six point six, साढ़े तैंतीस से माइनस साढ़े तैंतीस से माइनस साढ़े छाछठ के बीच में जो इसका होता है मॉइस्चर इंडेक्स। मॉइस्चर इंडेक्स दोनों की बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एरिड जोन का और सेमी एरिड जोन का। और इसमें जो इफेक्टिव क्रॉप लेंथ होती है, इफेक्टिव क्रॉप डेज होता है जो, वो होता है हमारा पचहत्तर से एक सौ बीस दिन के बीच। यहाँ पर क्या है कि पानी की थोड़ा कम कमी होती है, मतलब यहाँ पर पानी की कुछ उपलब्धता होती है जिससे इसमें थोड़ा ज़्यादा दिन ज़्यादा दिन में तैयार होने वाली क्रॉप ली जा सकती है। पचहत्तर से एक सौ बीस दिन में तैयार हो जाने वाली क्रॉप ली जा सकती है। लेकिन एरिड जोन में क्या है, एरिड जोन में ऐसा नहीं है। एरिड जोन में सिर्फ पचहत्तर दिन से कम होने वाली तैयार तैयार होने वाली क्रॉप को ही उगा सकते हैं, और वो भी जब वहाँ इरिगेशन की फैसिलिटी होगी। यहाँ क्या होता है, अगर इरिगेशन की फैसिलिटी भी नहीं, हम थोड़ा सा सॉइल और सॉइल और वाटर कंजर्वेशन की अगर थोड़ी सी भी प्रैक्टिसेज यहाँ पर कर देते हैं, जैसे मल्चिंग हो गया या थोड़ी कोई अन्य प्रैक्टिसेज जिससे हम वाटर का लॉस कम कर सकें, तो यहाँ पर हम ऐसी क्रॉप उगा सकते हैं। तो ये होता है हमारा क्या, semi arid zone. Moisture index होता है हमारा साढ़े तैंतीस से माइनस साढ़े छाछठ और इफेक्टिव क्रॉप डेज होते हैं पचहत्तर से एक सौ बीस दिन के बीच।
तो ये हो गया हमारा एरिड और सेमी एरिड जोन। एक एरिड और सेमी एरिड जोन को हम एक प्रकार से वर्षा के दिनों के आधार पे भी सेमी एरिड जोन को बांट सकते हैं। जैसे कैसे रेनी डेज हमारे होते हैं इंडिया में, लगभग रेनी मंथ्स जिन्हें कहते हैं, जिन महीनों में हमारी बरसात होती है तो वो होती है हमारे लगभग दो से सात महीने, लगभग दो से सात महीने ही बरसात होती है, कम से कम दो महीने और ज़्यादा से ज़्यादा सात महीने। तो अगर इसके अनुसार अगर दो से साढ़े चार महीने बरसात होती है कहाँ पर, सेमी एरिड जोन में, किसी सेमी एरिड जोन में, सेमी एरिड में अगर दो से साढ़े चार मंथ बरसात होती है तो वो हमारा कहलाता है dry semi arid, dry semi arid. और अगर वहीं पर साढ़े चार से सात मंथ बरसात होती है तो वो हमारा कहलाता है वेट सेमी एरिड। ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये हमारे बरसात के महीनों के आधार पर ये बांटा गया है कि ड्राई सेमी एरिड क्या होता है, वेट सेमी एरिड क्या होता है। तो अगर दो से साढ़े चार महीने, साढ़े चार से ज़्यादा यहाँ अगर हो गई बरसात तो फिर हमारा वेट सेमी एरिड कहलाने लगेगा, और अगर साढ़े चार से कम ही है तो हमारा ड्राई सेमी एरिड कहलाता है। तो आज के लिए इतना ही, हिस्ट्री और एरिड सेमी एरिड। अगले लेक्चर में हम फिर से आपको ड्राई लैंड agriculture के बारे में आगे बताएंगे। धन्यवाद।